We will learn class fifth Hindi book रिमझिम chapter 6 chitthi ka safar. So let's start. अपनी 10-12 साल की ज़िंदगी में तुमने कुछ पत्र तो लिखे ही होंगे। जब आप 10 इयर्स के थे, 12 इयर्स के थे, 8 इयर्स के थे, आपने कुछ पत्र तो कुछ लेटर्स तो लिखे ही होंगे। ये पत्र अपने सही पते और समय पर किस तरह पहुँचे होंगे? ये जो पत्र है वो सही एड्रेस पर और सही समय पर किस तरह पहुँचे होंगे, यह बहुत सी बातें बा, बातों पर निर्भर करता है। ये, ये सारी चीज़ें बहुत सी बातों पर निर्भर करता है, जैसे कि चिट्ठी किस स्थान से किस स्थान पर भेजी जा रही है, जैसे कि ये जो लेटर है वो कहाँ से कहाँ भेज रहा है, किस प्लेस से किस प्लेस पे भेजा जा रहा है। संदेश पहुँचाने की कितनी जल्दी है, संदेश कितनी जल्दी पहुँच जाना चाहिए। तुमने पूरा और ठीक पता लिखा है कि नहीं, क्या तुमने सही एड्रेस लिखा है या फिर नहीं। तुमने उस पर डाक टिकट लगाया है कि नहीं, क्या तुमने उस पर डाक टिकट लगाया है, आदि एटसेट्रा। अब प्रश्न यह उठते हैं कि अब ये प्रश्न उठते हैं, आखिर चिट्ठी पर डाक टिकट लगाया क्यों जाए? ये जो लेटर है उस पर डाक टिकट क्यों लगाना है? पूरे और ठीक पते से क्या मतलब है, मतलब सही और फुल, फुल एड्रेस से क्या लेना देना है। ज़रूरत पड़ने पर संदेश को जल्दी कैसे पहुंचाया जाए, जब ज़रूरत हो तो संदेश को जल्दी कैसे पहुंचाया जाए। स्थान बदलने से चिट्ठी के पहुंचने पर क्या असर पड़ता है, मतलब स्थान गलत लिख दिया तो उससे चिट्ठी पर क्या असर पड़ेगा। इनमें से कुछ सवालों के जवाब शायद तुम्हें तुम्हारे पास हो, इनमें से कुछ सवालों के आंसर तुम्हारे पास हो सकते हैं, खासकर तुम, तुम्हें, तुमसे उन्हें पास जो टिकट, जो डाक टिकटों, टिकटें इकट्ठा करने का शौक है। तुम्हें क्या डाक टिकट इकट्ठे करने का शौक है? इन सवालों के जवाबों के लिए ज़रा नीचे दिए गए लिफाफों को गौर से देखो। इन ये जो ये सवाल है इनका जवाब देने के लिए ये जो नीचे लिफाफे हैं उनको ध्यान से देखना। दोनों पतों को दी गई जगह में लगाओ। इन दोनों पतों को, जैसे ये वाला पता यहाँ लगाओ, इस वाले का यहाँ पे। सो ये तो आप लिखो, महात्मा गांधी जहाँ हो वहाँ वर्धा।
ये दोनों पते किस तरह से भिन्न हैं? ये जो दोनों पते हैं, ये दोनों एड्रेस हैं, वो किस तरह से भिन्न हैं? गांधी जी को भेजे गए पत्रों में पते की जगह पर क्या लिखा है? देखो, ये जो महात्मा गांधी को ये लेटर भेजा उसमें एड्रेस की जगह क्या लिखा है? महात्मा गांधी जहाँ हो वहाँ वार्धा। उसमें लिखा है महात्मा गांधी जहाँ हो वहाँ वार्धा। जबकि लिफाफे पर इमारत या संस्थान से लेकर शहर तक का नाम लिखा हुआ है, जबकि दूसरे लिफाफे पर कौन सी इमारत है, कौन सा संस्थान है, शहर तक का भी नाम लिखा हुआ है। पते में सबसे छोटी भौगोलिक इकाई से शुरू करके बड़ी की ओर बढ़े हैं। इस पते में सबसे छोटी इकाई से लेकर और बड़ी बड़ी इकाई पर पहुँचे हैं। छोटी से बड़ी भौगोलिक इकाई का मतलब यह हुआ कि घर के नंबर के बाद गली मोहल्ले का नाम, फिर गांव, कस्बे, शहर के जिस हिस्से में है उसका नाम। छोटी से लेकर बड़ी इकाई का यह मतलब हुआ कि पहले घर का नंबर, फिर गली मोहल्ले का नाम जैसे कहाँ पे है, फिर गांव का नाम, फिर कस्बे का नाम, शहर के किस हिस्से में रहते हैं उसका नाम, फिर गांव या शहर का नाम, फिर गांव या शहर का नाम। शहर के नाम के बाद लिखे अंक को पिन कोड कहते हैं। ये जो ये शहर या गांव के नाम के बाद ये अंक लिखे होते हैं, कुछ नंबर्स लिखे होते हैं, उसको पिन कोड कहते हैं। हर जगह को एक पिन कोड दिया गया है। हर एक जगह को, किसी भी एक जगह को पिन कोड दिया गया है। यह सोचने लायक बात है कि आखिर पिन कोड की ज़रूरत क्या है। एक बात सोचने वाली है कि पिन कोड की ज़रूरत क्या है। हमारे देश में अनेक ऐसे कस्बे, गांव, शहर हैं जिनके नाम एक जैसे हैं। हमारे देश में गांव, शहर, कस्बे ऐसे हैं कि जिनके नाम एक जैसे हैं। पते के बाद पिन कोड लिखने से गंतव्य स्थान का पता लगाने में डाक छांटने वाले कर्मचारियों को मदद मिलती है और पत्र जल्दी बांटे जाते हैं। देखो, अगर ये हम पिन कोड लिख देते हैं तो गंतव्य स्थान का ना पता लगा लेते हैं और ये जो डाक छांटते हैं उन कर्मचारियों को मदद मिलती है और पत्र जल्दी बांटे जाते हैं। पिन कोड की शुरुआत 15 अगस्त एक हज़ार नौ सौ बहत्तर को डाक तार विभाग ने पोस्टल नंबर योजना के काम में की, काम से की। पिन कोड की शुरुआत 15 अगस्त 1972 को डाक डाक विभाग के पोस्टल नंबर योजना के काम में हुई।
जाहिर है कि गांधी जी को मिले इस पत्र पर और उन्हें मिले किसी भी पत्र पर पिन कोड नहीं है। ये जाहिर सी बात है कि गांधी जी को मिले पत्र पर या किसी भी पत्र पर पिन कोड नहीं है जो गांधी जी को मिले हैं। पिन शब्द पोस्टल इंडेक्स नंबर का छोटा रूप है। ये जो पिन नंबर है वो पोस्टल इंडेक्स नंबर का शॉर्ट फॉर्म है कि शॉर्ट फॉर्म है। किसी भी जगह का पिन कोड छः अंकों का होता है। किसी भी जगह का पिन कोड सिक्स नंबर्स का होता है। हर अंक का एक खास स्थानीय अर्थ है। हर एक नंबर का मीनिंग ज़रूर है। उदाहरण के लिए Ncert को भेजे गए लिफाफे पर लिखा अंक है। हमें एग्जाम्पल देने के लिए Ncert Ncert को एक पत्र दिया गया, उसमें यह अंक है एक एक शून्य शून्य एक छः, यह अंक लिखा है। इसमें पहले स्थान पर दिया अंक यह बताता है कि यह पिन कोड दिल्ली, हरियाणा, हिमाचल प्रदेश, पंजाब या जम्मू कश्मीर का है। ये जो फर्स्ट वर्ड है वन, यह बताता है कि ये जो ये नंबर है ये दिल्ली का है, हरियाणा का है, हिमाचल प्रदेश का है, पंजाब या जम्मू कश्मीर का है। अगले दो अंक यानी दस यह तय करते हैं कि यह दिल्ली राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र के उप उपक्षेत्र का कोड है। ये जो लास्ट ये नेक्स्ट टू वर्ड है टेन लिखा है, ये ये बताता है कि दिल्ली के दिल्ली राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र के उपक्षेत्र दिल्ली का, ये दिल्ली का कोड है। अगले तीन अंक यानी ज़ीरो वन सिक्स दिल्ली उपक्षेत्र के ऐसे डाकघर का कोड है जहां से डाक बांटी जाती है। और ये जो ज़ीरो वन सिक्स है वो दिल्ली के उपक्षेत्र डाकघर का कोड है जहाँ से डाक बांटे जाते हैं, जहाँ से ये चिट्ठी बांटी जाती हैं। अब तुम्हारा स्कूल जहाँ है, जहाँ पर है, उस इलाके का पिन कोड पता करो। जहाँ पे तुम्हारा स्कूल है उस इलाके का तुम पिन कोड पता करो। अपने घर के इलाके का पिन कोड पिन कोड पता करो। अपने घर का मतलब आप जहाँ रहते हो वहाँ का पिन कोड पता करो। पिन कोड की जानकारी डाकघर से प्राप्त की जा सकती है। जो पिन कोड की जानकारी है वो आप डाकघर से, पोस्ट ऑफिस से प्राप्त कर सकते हो। डाकघरों में टेलीफोन डायरेक्टरी डायरेक्टरी की तरह पिन कोड डायरेक्टरी भी मिलती है। जैसे डाकघरों में टेलीफोन डायरेक्टरी होती है, वैसे ही पिन कोड डायरेक्टरी भी मिलती है। तुम्हें, तुम्हारे इलाकों का पिन कोड तो तुम्हारे मोहल्ले में लगे लेटर बॉक्स पर ही लिखा होगा। ये जो तुम्हारे इलाके का पिन कोड है वो तुम्हारे घर के पास ये जो लेटर बॉक्स है उस पर लिखा होगा। प्रमुख जगहों शहरों के पिन कोड नंबर तुम्हें कहाँ कहाँ मिल सकते हैं? प्रमुख प्रमुख जगहों के शहरों के पिन कोड तुम्हें का, नंबर कहाँ कहाँ मिल सकते हैं? Left over chapter we will do.